परिचय आज एक धूप वाला दिन है विशाल दिन का आनंद लेने के लिए बगीचे में है अचानक वो एक पुश्प को देखता है और उसे वो पसंद आता है वो उसे लेने के लिए जैसे ही हाथ बढ़ाता है लेकिन तुरंत ही अपने हाथ को पीछे खींच लेता है उसे क्या हुआ? अब चलो थोड़ा पास से देखते हैं जैसे ही उसने पुश्प के तने को छुआ उस पर लगा हुआ कांटा उसे चुप गया तथा संवेदक जो की तवचा के नीचे स्थित होते हैं उद्धी पन का पता लगाते हैं तथा ये उद्धी पन केंद्रिये तंत्र का तंत्र को ले जाया जाता है तथा इसकी अनुक्रिया में कंकाल पेशियां सिकुरती जाती हैं तथा वो अपना हाथ हटा लेता है इसलिए इस मॉड्यूल में हम तंत्र की ये नियंत्रण एवं समन्वय के बारे में जानेंगे उत्यश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे मानव के तंत्र की ये तंत्र को परिभाशित करना तंत्री कोशिका यानी नियूरोन की सनचना तथा कारे का वर्लन करना तंत्री का आवेगों की उत्पत्ती एवं संचरन का वर्लन करना आवेगों के संचरन का वर्लन करना केंद्रिय तंत्री का तंत्र की व्याख्या करना प्रतिवर्थी क्रिया तथा प्रतिवर्थी चाप का वढ़न करना, मानव नेत्र तथा मानव कर्ण की सनचना तथा कारीकी का वढ़न करना. तंत्र की ये तंत्र तंत्र की ये तंत्र शरीर की क्रियाओं को नियंत्रित एवं समन्वईत करता है तंत्र कोशिका यानि नियूरोन तंत्र की ये तंत्र की संदचनात्मक एवं क्रियात्मक की काई होती है ये शरीर के एक भाग से अन्य भागों तक सूचनाओं को ले जाती है आग कशेरू कियों की तुल्ला में तंत्री का तंत्र कम विक्सित होता है तथा इन में कुछ तंत्री कोशिकाएं यानि नियूरॉंस ही पाए जाती है मानव तंत्र का तंत्र मानव का तंत्री का तंत्र दो भागों में विभाजित होता है केंद्रिये तंत्री का तंत्र और परीधिये तंत्री का तंत्र केंद्रिये तंत्री का तंत्र के अंतरगत मस्तिश्क तथा मेरूरज्जू समलित है परिधिये तंत्रिका तंत्र के अंतरगत कपाल तंत्रिकाएं तथा मेरू तंत्रिकाएं आती हैं तंत्रिका तंतु दो प्रकार के होते हैं संवेदी या अभिवाही तंतु एवं चालक या प्रेरक या अपवाही तंतु संवेदी या अभिवाही तंतु ये तंतू उद्धी पनों को उद्धकों या अंगों जैसे समवेदी अंगों से केंद्रिय तंत्र का तंत्र तक ले जाते हैं चालक या प्रेरक या अपवाही तंतू ये तंतू उद्धीपनों को केंद्रिये तंत्रिका तंत्र से उद्धकों या अंगों तक ले जाते हैं परिधिये तंत्रिका तंत्र परिधिये तंत्रिका तंत्र दो भागों में विभाजित होता है काईक तंत्रिका तंत्र तथा स्वायत तंत्रिका तंत्र काईक तंत्रिका तंत्र उद्धी पनों को केंद्रिये तंत्रिका तंत्र से एच्छिक अंगों तक ले जाता है, जबकि स्वायत तंत्रिका तंत्र उद्धी पनों को तंत्रिका तंत्र से अनेच्छिक अंगों जैसे हिर्दय पीश्यों तक ले जाता है स्वायत्य तंत्रिका तंत्र पुना दो भागों यानि अनुकंपी तंत्रिका तंत्र और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र में वर्गिक्रित किया गया है पर आनुकम्पी भाग कुछ कारियों जैसे हिर्दय दर कम करना, प्यूपिल का निर्माण करना आदी को नियंतरित करता है, जबकि आनुकम्पी भाग इसके विपरीत प्रभाव जैसे हिर्दय दर बढ़ाना आदी दर्शाता है. तंत्री कोशिका नियूरौन तंत्र का तंत्र की संडचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई एक तंत्री कोशिका यानि नियूरौन के तीन मुख्य भाग होते हैं, कोशिका काई, दुमराक्षे एवं तंत्रिकाक्ष ये विशेशी क्रित कोशिकाएं सूचनाओं को ग्रेहन तथा उन्हें समवहित करने के लिए उत्तरदाई होती हैं कोशिका काय में कोशिका द्रव्वे और प्रारूपिक कोशिकांग और विशेश दानेदार अंगक निसेल ग्रेनियूल पाए जाते हैं दुम्राक्षे कोशिका काय से प्रवधित होते हैं वे ग्राहियों तथा कई अन्ने तंत्र कोशिकाओं यानि नियूरौनों से तंत्र किये आवेगों को ग्रहन करते हैं तथा इन आवेगों को कोशिका काय की तरफ समवहित करते हैं एक लंबा तंतु जो की कोशिका काय से आवेगों को दूर ले जाता है, तंत्री काक्ष कहलाता है. प्रतेक तंत्री काक्ष के सिरे पर एक बल्ब सद्रिश सनचना जिसे सिनेपटी पुटि का कहते हैं, पाई जाती है, जिस पर निउरो ट्रांस्मीटर्स पाई जाते हैं. एक धुरुविये, इनमें केवल एक यही तंत्री काक्ष उपस्तित होता है, दुई धुरुविये, एक तंत्री काक्ष एवं एक दुमराक्ष उपस्तित होता है, बहु धुरुविये, एक तंत्री काक्ष तथा दो या अधिक दुमराक्ष उपस्तित होते हैं, तंत्री का आच्छादी एवं आच्छदहीन आच्छदी तंत्रिका तंतू श्वान कोशिका से ढखे रहते हैं, जो तंत्रिकाक्ष के चारों और माइलन आवरन पनाती है। माइलन आवरनों के बीच अंतराल पाए जाते हैं, जिन्हें रेनवियर के नोड कहते हैं। जबकि आच्छदहीन तंत्रिकाक्षों में, तंत्रिकाक्ष के चारों और कोई भी माइलन आवरन नहीं पाया जाता है। तंत्रिका आवेकों की उत्पत्ति एवं संचरण एक तंत्रिका आवेक एक संदेश होता है, जोकी तंत्रिकोशिका की जीव द्रविचली में वोल्टेज द्वारिये चैनलों द्वारा आयनों के गतिशील होने के कारण, दुम्राक्षियों अथवा तंत्रिकाक्षों के साथ समवहित होता है। विद्धुतिये विभाव के कारण वोल्टेज द्वारिये चैनल खुलते तथा बंध होते हैं, जिससे हम ये निशकर्ष निकालते हैं कि वे उनके चारों तरफ लगने वाले विद्धुतिये आवेश के द्वारा प्रभावित होते हैं। जब तंत्री कोशिका, नियूरोन व्रहमा वस्था में होता है, तो कोशिका के अंदर तथा बाहर आवेश अंतर बना रहता है। सोडियम, पोटेशियम पंप के द्वारा ये आवेश निर्मित होता है, तथा बना रहता है। पंपो सोडियम आइनों को कोशिका के बाहर भेशता है जबकि पोटेशियम आइनों को कोशिका में प्रवेश कराता है। जबकि अन्ड चैनल कुछ पोटेशियम आयनों के प्रवाह को वापस कोशिका में भेजते हैं, जहांकि सूडियम आयन खोई हुए धनात्म कावेशों को आसानी से प्रतिस्थापित नहीं कर सकते हैं. इसका परिणाम ये है कि कोशिका की बाहर कुल धनात्म कावेश तथा अंदर कुल रिनात्म कावेश होता है, कोशिका के अंदर तथा बाहर आवेश में अंतर विराम कला विभाव कहलाता है. अब जब कोई उद्धिपन दुम्राक्ष पर जीव द्रवे जिली के साथ छेड़ छाड़ करता है एक कंद्र का उद्धिपन प्रारंब होता है जिससे सोडियम चैनल खुलता है सोडियम आयन कोशिका में बहने लगते हैं तथा वो सिस्थान पर आवेश में अंतर को कम करते हैं यदि आवेश अधिक होता है तो ये अन्ने वोल्टेज दौरिये सोडियम चैनल को इसके पास खोल देता है जैसे ही कोशिका में कई सोडियम आयनों का संचरन होता है तो वो स्थान जिल्ली को विद्रूवी करण बनाता है तथा कोशिका के भीतर कुल धनात्म कावेश तथा कोशिका के बाहर कुल रनात्म कावेश पाया जाता है ये पडोसी वोल्टेज द्वारिये सोडियम चैनलों को भी प्रभावित करता है, तथा ये उन्हें खोलता है एवं विद्रूवी करण जिल्ली के साथ आगे बढ़ता है क्रियात्मक विभाव के पीछे बदलाव विराम कला चिल्ली विभाव को पुना इस्थापित करते हैं वोल्टेज द्वारिये पोटेशियम चैनल बंध हो जाते हैं, जिसके कारण कोशिका से बाहर की तरफ पोटेशियम आइनों का एक तेज प्रभा होने लगता है जिससे कोशिका की भीतर पुना रिनात्म कावेश तथा कोशिका की बाहर पुना धनात्म कावेश उत्पन्न हो जाता है सोडियम पोटेशियम पंप विराम कला चिल्ली विभाव पुना इस्थापित करता है तथा कोशिका की भीतर तथा बाहर सोटियम एवं पोटेशियम आयनों की सही सांद्रता को पुना निर्मेत करता है आवेगों का संचरण दो तंत्री कोशिकाओं यानि निर्मेत के मध्धे एक संकेत को संचारित करने के लिए एक वैद्धुतिय उद्धिपन एक सिनेप्स के उपर समवहित होना चाहिए सिनेप्स एक संदी है जिसके द्वारा एक उद्धीपन एक तंत्री काक्ष सिरे से एक तंत्री कोशिका यानी नियूरोन तक जाता है ये पूर्व सिनेप्टिक तथा पश्च सिनेप्टिक तंत्री कोशिका द्वारा बना होता है जैसे ही क्रियात्मक विभाव नीचे तंत्री काक्ष की तरफ जाता है तथा ये तंत्री काक्ष सिरे तक पहुँचता है केल्शियम चैनल खुल जाते हैं जिससे केल्शियम आयन तंत्री कोशिका में चले जाते हैं इसके बाद तंत्री कोशिका यानि नियूरॉन नियूरो ट्रांस्मीटर्स का निर्माड करता है तथा पुठिकाओं में उन्हें संचित करता है जैसे ही केल्शियम पुठिकाओं से बंध जाता है पुठिकाओं नियूरो ट्रांस्मीटर को पूर्व सिनेप्टिक जिल्ली की तरफ ले जाती है जब पुठिकाएं तंत्रिकाक्ष सिराजिली के संपर्क में आती हैं तो नियूरो ट्रांस्मीटर सिनेप्टिक दरार में तयाग दिया जाता है। उपस्तित ग्रहियों से बंद जाता है। पश्च सिनेप्टिक तंत्रिकोशिका यानि नियूरोन पर पाई जाने वाले ग्रहियों को सक्रिय कर देता है। तथा फिर ग्रही सोडियम आईनों को सुसाध्य विसरन द्वारा तंत्रिकोशिका में प्रभेश करने देते हैं जिसस पश्चे सिनेप्टिक तंत्री कोशिका में एक क्रियाद्मक विभाव उत्पन हो जाता है। निश्कासित निउरो ट्रांस्मीटर्स सिनेप्टिक दरार में वापस विश्रित हो जाते हैं तथा पुठिकाएं कुछ निउरो ट्रांस्मीटर्स को पुना चक्रन करती हैं. केंद्रिय तंत्र का तंत्र केंद्रिये तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र का एक प्रसारण तंत्र है ये कपालिये गोहा में स्थित होता है इसमें संयोजी उतक जिलियों की तीन परत होती है बाहे परत, डूरमेटर, आंतरिक परत, एरेकनॉइट तथा आंतरिक परत, पायमेटर होती है ये पड़तें कपालिये मेनिंजेज कहलाती है पाया मैटर तथा एरिकनॉइट के मद्ध के स्थान में मस्दिश्क मेरू द्रवे भरा होता है मारा मस्दिश्क को तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है अग्र मस्तिश्क मध्धे मस्तिश्क एवं पश्चे मस्तिश्क अग्र मस्तिश्क मानव मस्तिश्क का सबसे अग्र तथा मुख्य भाग है ये सेरी प्रम थेलमस तथा हाइपो थेलमस से बना होता है प्रामस्टिश्क बलकुट अगर मस्टिश्क की पतली बाहे परत बनाती है जिसे प्रामस्टिश्क यानि सेरी ब्रम कहते हैं जिसे प्रामस्टिश्क दो भागों में बाई तथा दाई तरफ विभगत होता है जिसे प्रामस्टिश्क गोलार्द कहते है प्रामस्तिश्क बलकुट प्रामस्तिश्क को ठकता है। प्रामस्तिश्क बलकुट के नीचे स्थित होता है। प्रामस्तिश्क बलकुट के ठीक नीचे एक मटर के आकार वाली सनचना उपस्तित होती है। जिसे हाइपो थेलमस कहते हैं ये शरीर के अनेक मुख्य कारियों जैसे भूक, प्यास, तरल संद्रता, शरीर के ताप और जनन प्रक्रियादी को नियंतरित करने में सहायक है लिम्बिक तंत्र परस पर जुड़ी हुई सनचनाओं का एक समू है जो की एमिगडाला, हिपो केंपस, थेलमस तथा हाइपो थेलमस के भागों से मिलकर बना होता है मध्धे मस्तिश्क मध्धे मस्तिश्क पश्च मस्तिश्क के उपर इस्थित होता है इसमें तंत्र का मार्ग पाया जाता है जो की अगर मस्तिश्क से जुड़ा होता है मद्धे मस्तिश्क नेत्र पेशियों की स्वाता गतियों में एक महत्पून भूमिका निभाता है मद्धे मस्तिश्क के भाग मस्तिश्क स्तंभ का निर्माण करते हैं रेटिकूलर निर्वान तंत्री कोशिका का जाल होता है, जो की पश्च मस्तिश्क से निकलता है। मध्य मस्तिश्क से होता हुआ प्रमस्तिश्क में थेलमस तक गुजरता है। ये ध्यान, सजक्ता तथा लेंगिक उत्तेजना को नियंतरित करने में महत्पून भूमी का पश्चे मस्टिश्क मस्टिश्क का सबसे निचला भाग पश्चे मस्टिश्क कहलाता है। पश्चे मस्टिश्क पोंस, अनुमस्टिश्क और मध्यांश यानि मेट्यूला, अबलोगेंटा का बना होता है। मध्यांश तथा पोस में समवेदी तंत्री कोशिकाएं यानि नियूरॉन्स पाए जाती हैं, जो की सूचनाओं को मेरू रज्जु से अगर मस्तिश्क तक समवहित करते हैं। मध्यांश जीवन के दैनिक कारियों जैसे हिरदयस्पन्दन तथा श्यसन को नियंतरित करता है, पोस निद्रा तथा जागने की दशा को नियंतरित करता है, मस्तिश्क स्तम्भ मेरू रज्जु को मस्तिश्क के उच्च क्षेत्रों से जोड़ता है। प्रतिवर्ती क्रिया तथा प्रतिवर्ती चाप प्रतिवर्ती क्रिया तंत्रिका तंत्रद्वारा एक उद्धिपन के प्रती एक त्वरित प्रतिक्रिया होती है मानव में किसी गर्म वस्तू को छूने पर हाथ को जटके से हटा लेना प्रतिवर्ति क्रिया का एक उधारण है जब घुटने के ठीक नीचे गंडरा पर आगहात होने पर टांगों का सीधा होना इसका एक अन्य उधारण है चलो अब प्रतिवर्ती चाप का विस्तार से परीक्षन करते हैं पहले त्वचा के विशेशिक्रित समवेदी तंतू दर्थवाले उद्धिपन का पता लगाते हैं तथा इस सूचना को मेरू रज्जू में तंत्रिका कोशिकाओं को भेशते हैं ये सूचना एकल समवेदी तंत्रिकोशिका द्वारा ग्रहन की जाती है समवेदी तंतू मेरू रज्जू तथा मेरू रज्जू के अंदर अंताह तंत्रिका कोशिका यानि नियूरौन के उपर सिनेप्स में प्रवेश करते हैं ये अंताह तंत्रिकोशिका यानि नियूरौन चालक नियूरौनों के उपर सिनेप्स को भेशते हैं जिससे कंकालिये कोशिकाएं नियंत्रित होती हैं भुजा में सामने की तरह विस्थित लचीली कोशिकाएं संकुचन के लिए निर्देशित करती हैं जबकि भुजा में पीछे की तरह विस्थित बाहे पेशियां शिथिलन के लिए निर्देशित करती हैं। एक जोड़ी नेत्र खोपड़ी में इस्थित अस्थी गर्दिक जिसे नेत्र कोटर कहते हैं, इन में इस्थित होते हैं। के भीतर प्रवेश करता है। हमें सहायता देते हैं। आइरिस नेत्र का रंगीन भाग है, जो की कौर्णिय दौरा द्रिश्य होता है। आइरिस में एक गहरा चिद्र पाया जाता है, जिसे प्यूपिल कहते हैं। ये प्रकाश को नेत्र में प्रवेश करने देता है। आइरिस की चिकनी पेशी प्यूपिल के व्यास को नियंत्रित करती है। नेत्र की सबसे आंत्रिक परत रेटिना कहलाती है। रेटिना पर पाय जाने वाले प्रकाश ग्राहियों के दो प्रकार शलाका तथा शंकू है। शलाका कम प्रकाश के लिए संवेदी होते हैं, जबकि शंकू केवल तेस प्रकाश में कारे करते हैं। रेटिना में गुच्छिका, कोशिका का तंत्रीकाक्ष नेद्र के पीछे एकत्रित होकर द्रिक तंत्रीका का निर्माण करते हैं. इस क्षेत्र में कोई भी प्रकाश क्राही उपस्थित नहीं होता है ये प्रकाश के प्रती असमवेदन शील होता है अता इसे अंध बिंदू कहते हैं रेटिना के मेक्यूला में एक छोटा गर्थिस्थित होता है जिसे फोविया कहते हैं ये फोविया पर उपस्थित लगभग सभी शंकों को स्पष्ट द्रिष्टी प्रधान करता है। कॉर्डिया और लेंस के बीच की दूरी को एक्वस चंबर यानि जलिय कोष्ट कहते हैं, जिसमें पतला जलिय द्रव नेत्रोद होता है। लेंस और रेटिना के बीच के रिक्तिस्थान को कचाप यानि द्रव कोष्ट कहते हैं, और ये पारदर्शी द्रव कचाप द्रव कहलाता है। देखने की प्रक्रिया प्रकाश किसी वस्तू से परवर्तित होकर कॉर्णिया तथा लेंस के द्वारा नेत्र में प्रवेश करता है, तथा फिर प्रकाश रेटिना पर फूकस होता है, तथा शलाका तथा शंकों में क्रियात्मक विभाव उत्पन करता है। नेत्र में प्रकाश वर्णक पाए जाते हैं जो की ओपसिन तथा रेटिनल से बने होते हैं। प्रकाश ओपसिन की सनचना को परिवर्तित कर देता है जिसके कारण जिल्ली की पारिक गम्मेता भी परिवर्तित हो जाती है। इसके परिणाम सरूप विभवानतर प्रकाश ग्राही कोशिका में संचरित होती है तथा एक संगेत की उतपथी होती है। द्रिक तंत्र का द्वारा मस्टिष्क के दिष्टी वलकुट क्षित्र में भीजा जाता है। वलकुट में आवेगों का विशलेशन होता है, तथा रेटिना पर छवी का निर्माण होता है. कर्ण मानव कर्ण एक विशिस टंग है, ये दो समवेदी क्रियाई करते हैं, सुनना और शरीर का संतुलन बनाना. कर्ण की शरीर क्रिया, विक्यान कर्ण को तीन भागों में विभग्त किया जा सकता है, बाहे कर्ण, मद्धे कर्ण और अन्ताह कर्ण. बाहे कर्ण बाहे कर्ण उपास्थी की एक अनियमित आकार के टुकडे को ढखने वाली त्वचा, पित्रा तथा कर्ण पाली से मिलकर बना होता है. बाहे कर्ण में एक छोटी ट्यूब बाहे श्रमण गोहा भी पाई जाती है, जोकी ध्वनी तरंगों को मद्धे कर्ण तक संचारित कर्ती है. बाहे श्रवन गोहा तुचाद्वारा आस्तरित होती है जिसमें स्वेद ग्रंथियां पाई जाती है जोकी कन मूम का निर्मान करती है कण मूम में बाहे कण भसे होते हैं, तथा इसमें एक प्रकृतिक प्रति जैविक पदार्थ पाया जाता है, जो की कण संक्रमन को कम करने में सहायता करता है. मद्धे कण मद्धे कण कपाल के भीतर रिस्थित होता है. मद्धे कण तीन अस्थिकाओं से बना होता है, जिन्हें मेलियस, इंकस और स्टेपीस कहते हैं. स्टेपीस कोलकिया की अंडाकार खिड़की से जुड़ी होती है. यूस्टे कियन नलिका मद्धे कण गोहा को फैरिक्स से जोड़ती है. यूस्टे कियन नलिका कण पटेह के दून और दाब को समान रखती है. कण की शरीर क्रिया विज्ञान अंताकरण द्रफ से भरा अंताकरण लेबरित कहलाता है, जो की अस्थिल और जिली नुमा लेबरित से बना होता है. अस्थिल लेबरित वाहिकाओं की एक श्रिंखला होती है. इन वाहिकाओं के भीतर जिली नुमा लेबरित होता है, जो की परिलेसी का द्रफ से घिरा रहता है. किन्तु जिली नुमा लेबरिंध एंडोलिंफ नामक द्रफ से भरा रहता है. अस्थिल लेबरिंध के तीन मुक्य भाग होते हैं, कोकलिया, अर्ध चंद्रकार नलिकाएं तथा वेस्ट ब्यूली जो की कोलकलिया तथा अर्ध चंद्रकार नलिकाओं को जोडती है. कोलकलिया में राइजनर्स तथा बैसलर जिल्ली पाई जाती है. स्टेपीज के पीछे अंडाकार खिड़की पाई जाती है तथा अंतागण में बाहर की तरफ निकली हुई गोल खिड़की उपस्थित होती है. और्गन ओफ कार्ण दाई आधारिय जिल्ली के स्केला मीडिया पर इस्थित होता है, जिसमें पाई जाने वाली रूम कोशिकाएं श्रवन गराही के रूप में कारे करती है। रोम कोशिकाओं का आधारिय भाग अभिवाही तंत्र का तंतु के निकट संपर्क में होता है। रोम कोशिकाओं की श्रंखला के उपर पतली लचीली टेक्टोरियल जिली होती है। वेस्टिबूलर तंत्र तीन अर्थ-चंद्रकार नलिकाओं और ऑर्गन ओफ ओन्टोलिस से बना होता है। प्रतेक अर्थ चंद्रकार नलिका एक दूसरे से समकोण पर भिन्न तल परिस्थित होती है। जिल्ली नुमा नलिकाएं आइस्थल नलिकाओं के परिलसिका द्रब में डूपी रहती है। नलिका का फूला हुआ आधार भाग एमपुला होता है जिसमें एक उभार निकलता है जिसे क्रिस्था एमपुलेरिस कहते हैं। प्रतेक क्रिस्था में रूम कोशिकाएं होती हैं। लगुकोश और योट्रिकल में उभार नुमा सनरचना मैक्यूला होता है। श्रवन की क्रिया ध्वनी तरंगे बाहे कन द्वारा प्रवेश करती हैं तता कन पटे तक पहुँशती हैं ध्वनी तरंगों के प्रतिक्रिया में कन पटे में कमपन होता है और ये कमपन कन अस्थिकाओं यानी मैलियस, इंकस और स्टेपीस से होते हुए गोलाकार खिड़की तक पहुँशते हैं गोलाकार खिड़की से कमपन कोकलिया में भरे द्रफ तक पहुँशते हैं जहां वे लिम्फ में तरंगे उत्पन्न करते हैं लिम्फ की तरंगे आधार कला में हलचल उत्तेजित करती हैं आधारिय जिली में गती से रूम कोशिकाएं मुड़ती हैं और टेक्टोरियल जिली पर दबाव डालती हैं फल्चरूप संगठित अभिवाही नियूरॉंस में तंत्रिका आवेग उत्पन्न होते हैं ये आवेग अभिवाही तंतुओं द्वारा श्रवन तंत्रिका से होते हुए मस्तिश्क के श्रवन वलकुट तक भीजे जाते हैं जहां आवेगों का विशलेशन कर ध्वनी को पहचाना जाता है क्या आप जानते हैं? मैलियस, इंकस तथा स्टेपीस मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थियां होती हैं तथा जन्म के समय ही ये पूर्ण आकार की होती हैं टेम्पोरल अस्थि शरीर की सबसे घनी अस्थि होती है मानव नेत्र प्रतेग घंटे में 36,000 बिट्स सूजनाओं की प्रक्रिया कर सकते हैं सारांश आये हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं तंत्रिका तंत्र शरीर की क्रियाओं का नियंत्रन एवं समनवयन करता है मानव तंत्रिका तंत्र दो भागों केंद्रिये तथा परिधिये तंत्रिका तंत्र से मिलकर बना होता है केंद्रिये तंत्रिका तंत्र को मस्तिश्क तथा मेरु रज्जु में विभाजित किया जा सकता है जबकि परिधिये तंत्रिका तंत्र को काईक तंत्रिका तंत्र तथा स्वायत तंत्रिका तंत्र में विभाजित किया जा सकता है तंत्री कोशिका यानि नियूरॉन के मुख्य भाग तंत्रिका काई, दुम्राक्ष तथा तंत्रिकाक्ष हैं तंत्री का आवेक एक संधेश होता है जो की तंत्री कोशिका के दुम्राक्षियों एवं तंत्री काक्षियों के साथ संचरण करता है दो तंध्री कोशिकाओं के मध्धे एक संदीश के संचरण के लिए सिनेप्स के उपर एक वैद्धुतिय आवेक का संचरण अवश्य होना चाहिए मानव मस्थिश्क को अगर मस्थिश्क, मध्धे मस्थिश्क एवं पश्चे मस्थिश्क में विभाजित किया जा सकता है मस्टिश्क का सबसे अगरभाग होता है। ये सेहरी प्रम, थेलमस तथा हाइपो थेलमस से बना होता है। पश्चे मस्टिश्क, पूंस, अनुमस्टिश्क और मध्यांश यानि मेट्यूला, ओबलूगेंटा का बना होता है। प्रतिवर्थी क्रिया, तंत्रिका तंत्र द्वारा, एक उद्धीपन के प्रती, एक द्वरित प्रतिक्रिया होती है। मानवनेत्र तथा मानवकर्ण सम्वेदी अंग होते हैं।